हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? और दोस्तों आज हम एक बहुत ही कॉमन टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, लेकिन उतने ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, और वो है कि कम उम्र में ज़्यादा बाल पकना। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते होंगे कि आपके इर्द गिर्द ऐसे बहुत लोग होंगे जिनकी उम्र महज 30 साल 35 साल की है, लेकिन फिर भी उनके सारे बाल जो है बिल्कुल पके हुए, बिल्कुल सफ़ेद हो चुके हैं। तो ऐसा क्यों होता है, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे आप वीडियो देखना चाहते हैं और आपके सारे ऊट पटांग आड़े टेढ़े सवालों के जवाब चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए sahijawab को। नीचे दिए गए बेल आइकन को जरूर क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारे नए वीडियो का अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो दोस्तों अब चलते हैं हमारे पहले मेन रीजन की ओर। तो पहला रीजन यही है कि अगर आपके जीन्स में वो चीज़ है तो वो आपकी तरफ भी कैरी फॉरवर्ड हो सकती है। यानी कि अगर आपके दादाजी के भी बाल 30-35 की उम्र में पकना शुरू हो गए थे, आपके पिताजी के साथ भी वही हुआ, तो बहुत मुमकिन है कि आपके साथ ये हो रहा है क्योंकि आपके जीन्स में वो कैरी फॉरवर्ड हो चुका है। तो दोस्तों अगर आपके जीन्स में ये कैरी फॉरवर्ड हो चुका है तो वो आपके साथ होने ही वाला है, लेकिन कुछ प्रिकॉशंस लेके या डॉक्टर की सलाह लेके आप इस प्रोसेस को थोड़ा धीमा कर सकते हैं, जिसकी वजह से ज़्यादा देर तक आपके बाल काले या जिस कलर के आपको रखने हैं वो रख सकते हैं। तो दोस्तों आप डॉक्टर की सलाह लेके इस प्रोसेस को जो है वो स्लो कर सकते हैं, इसको धीमा कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपके बाल ज़्यादा देर तक काले दिख सकते हैं। तो अब चलते हैं अपने दूसरे रीज़न की ओर। तो दोस्तों दूसरा रीज़न है मेलानिन डेफिशिएंसी। तो जैसा कि आपको सभी को पता होगा कि हमारे स्किन का कलर, हमारे हेयर्स का कलर, ये हमें इसलिए दिखता है क्योंकि हमारे स्किन के नीचे या हमारे स्कैल्प में मेलानिन मौजूद है, इसकी वजह से ये कलर हमें दिखता है। तो अगर किसी की बॉडी में मेलानिन की कमी हो तो उसका असर आपके बालों पर भी दिख सकता है और बाल जल्दी पकना शुरू हो सकते हैं। हालांकि इसको ट्रीट भी किया जा सकता है, आप डॉक्टर की सलाह से इसके लिए कुछ मेडिकेशन ले सकते हैं और इसको ठीक करने की कोशिश कर सकते हैं। तो अब चलते हैं हमारे तीसरे रीज़न की ओर। तो दोस्तों हमारा तीसरा रीज़न है हार्मोनल इम्बैलेंस। तो दोस्तों आपने ये समस्या काफ़ी सुनी होगी कि अ, किसी को कोई बीमारी हो जाती है, बड़ी बीमारी हो जाती है, तो थोड़ा बहुत हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाता है या किसी दवाई की रिएक्शन के तौर पर हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाता है, तो उसकी वजह से भी अ, ये बाल पकना शुरू हो सकते हैं, क्योंकि वो जो हार्मोनल इम्बैलेंस है वो आपके सारे सिस्टम्स को हिट करके जाता है, तो उसमें से बालों पर भी अ, उसका असर पड़ सकता है। तो उसको ठीक करने के काफ़ी तरीके हैं, अ, नॉर्मल मेडिकेशन से वो ठीक हो सकता है। हालांकि ये जो समस्या है ये महिलाओं में पुरुषों के अ, मुकाबले ज़्यादा पाई जाती है, तो उसके लिए भी अ, कुछ मेडिकेशंस होती है, तो वो अगर मेडिसिन्स वो ले लेंगी तो बिल्कुल वो ठीक हो सकता है।
तो अब चलते हैं अपने अगले रीज़न की ओर। तो दोस्तों अगर आपको कोई medical conditions है जैसे कि पेर्निशियस, विटिलिगो या थायराइड का प्रॉब्लम है आप में, ऐसी कुछ समस्या है या एनीमिया है, तो ऐसी समस्याओं की वजह से भी आपके बाल जो है वो जल्दी पकना शुरू हो सकते हैं। इसके ऊपर तो एक ही इलाज है कि उस बीमारी को ठीक किया जाए, तभी आपका जो ये प्रोसेस है, जो हेयर आपके ग्रे हुए जा रहे हैं, तो वो थोड़ा कम हो सकते हैं या रुक सकते हैं। तो उसके लिए तो वो बीमारी ठीक करना यही एक ऑप्शन है। तो दोस्तों अगला रीज़न है विटामिन या मिनरल डेफिशिएंसी। उसी के साथ साथ बी ट्वेल्व और फॉलिक एसिड की भी डेफिशिएंसी अगर आप में हो, तो इन चारों में से कोई भी आपको डेफिशिएंसी हो तो आपके बाल जल्दी पक सकते हैं। तो इसके लिए काफ़ी सिंपल सी चीज़ है, आपको आपके खाने पर ध्यान देना होगा, आपके डाइट में ये सारी चीज़ें मौजूद हो इसका ध्यान आपको रखना पड़ेगा। आप डॉक्टर की सलाह ले सकते हैं कि एग्जैक्टली कौन सी डेफिशिएंसी है और उसके हिसाब से जो डॉक्टर बताए उसके हिसाब से आप अपना डाइट प्लान कर सकते हैं और इसको बिल्कुल ईजिली क्योर किया जा सकता है। तो आप चलते हैं अपने अगले रीज़न की ओर। दोस्तों अगला रीज़न बहुत ही कॉमन है, हम सभी के ज़िंदगी में वो है ही, और वो है stress. तो दोस्तों आपको पता ही होगा, आपको सभी ने बताया होगा कि stress की वजह से बाल झड़ते हैं और सिर्फ झड़ते नहीं हैं तो बाल जल्दी पकते भी हैं। अगर आपके ऊपर बहुत वर्कलोड है, आपके पास टाइट डेडलाइंस है, आप रात रात भर जाकर काम कर रहे हैं और चौबीसों घंटे काम में ही लगे हैं, तो बहुत मुमकिन है कि ये चीज़ आपके साथ हो सकती है। इसके लिए आपको अ, सिर्फ खाने पीने का ही नहीं लेकिन आपके मेंटल वेलबींग का भी ध्यान रखना होगा। आपको stress कम लेना होगा, तभी आप इस बात को अचीव कर पाएंगे कि आपका hair greying जो है वो स्लो डाउन हो जाए कुछ हद तक। तो दोस्तों अगला हमारा पॉइंट है केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट्स। तो आजकल बहुत से लोग शौकिया तौर पर अपने बालों को कलर करवाते हैं, किसी और रंग में करवाते हैं, या जिनके बाल थोड़े बहुत ग्रे हैं वो ज़्यादा काले बाल दिखने के लिए काला कलर करवाते हैं। लेकिन इन सभी प्रोडक्ट्स में बहुत मात्रा में केमिकल्स होते हैं। तो वो केमिकल्स क्या करते हैं कि आपके बालों का जो नेचुरल कलर है उसको वो उतारना सबसे पहले शुरू कर देता है उसमें से केमिकल्स, क्योंकि जब तक आपके बालों का काला कलर उतर नहीं जाता तब तक ये नया कलर आपके बालों पर नहीं दिख सकता है। इसीलिए वो केमिकल सबसे पहले आपके बालों पे से काला रंग उतारने की कोशिश करता है, जिससे कि नया रंग उसके ऊपर चढ़ सके और आपको डिजायर्ड आपका इफेक्ट मिल सके। तो आपने देखा होगा कि जो लोग सालों से अपने बाल कलर करवाते आ रहे हैं, जिनके बाल थोड़े बहुत ग्रे थे, उन्होंने सालों से अगर वो काले करवाते आ रहे हैं, तो कुछ साल बाद आप देख सकते हैं कि जो बाल उनके काले थे वो भी अब बिल्कुल सफ़ेद हो चुके हैं, क्योंकि ये केमिकल्स जो है वो बहुत ज़्यादा एडवर्स इफेक्ट आपके बालों पे करते हैं। तो दोस्तों <laughs> सिंपल सी चीज़ यही है कि कम से कम केमिकल वाले प्रोडक्ट्स आप अपने बालों पे यूज़ करें, हो सके तो हर्बल प्रोडक्ट्स यूज़ करें, जिससे कि आपके बालों को नुकसान नहीं पहुंचेगा। तो दोस्तों अगला पॉइंट है हमारा स्मोकिंग। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि स्मोकिंग आपके बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा इंजरियस है और ये बहुत ज़्यादा हानिकारक होता है आपकी सारी सिस्टम्स के लिए। ये आपके बॉडी में काफ़ी उधम मचा सकता है। तो उसका एक साइड इफ़ेक्ट ये भी होता है कि आपके बाल जो है वो जल्दी पकना शुरू हो जाते हैं और बाकी समस्याएं तो होती ही हैं। तो सिंपल है कि अगर आपने ऐसी कोई आदत पाल रखी है तो इस आदत से निजात पाइए, इस आदत को छोड़ दीजिए और आपके बाल पकना जो है वो स्लो हो जाएंगे। तो अब चलते हैं हमारे अगले पॉइंट की ओर। तो दोस्तों हमारे बॉडी में बहुत कम मात्रा में हाइड्रोजन पेरोक्साइड भी बनता है और वो हमारे बालों के फॉलिकल्स में जाके रुक जाता है, वहाँ पे वो जमा हो जाता है। तो ये जो बड़े बुजुर्ग होते हैं उनके बाल इसलिए पकते हैं कि उस हाइड्रोजन पेरोक्साइड को उनकी बॉडी न्यूट्रलाइज नहीं कर सकती। हालांकि कुछ यंग लोगों में भी ये समस्या आती है। क्यों? क्योंकि ये जो हाइड्रोजन पेरोक्साइड है उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए कैटलिस्ट नाम का एक एंजाइम आपके ब्रेन के थ्रू सीक्रेट होता है और अगर वो ठीक से सीक्रेट ना हो रहा हो या कम मात्रा में आ रहा हो तो ये जो हाइड्रोजन पेरोक्साइड है इसका बिल्डअप बढ़ता जाता है और उसका पूरा असर आपके बालों में दिखना शुरू हो जाता है और वो थोड़े-थोड़े ग्रे होने लगते हैं। हालांकि यंग लोगों में यह समस्या कम आती है, ज़्यादा बुजुर्गों में ये ज़्यादा आती है समस्या, क्योंकि उनके ब्रेन से वो कैटलिस्ट जो है वो कम रिसना शुरू हो जाता है। लेकिन कभी-कभी यंग लोगों में भी ये समस्या आ सकती है। हालांकि इसको मेडिकेशन से ठीक करने की गुंजाइश है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो काम का लगा हो, इसमें से आपको अगर इन्फॉर्मेशन मिली हो तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा।